नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Astro Sach पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों, साल 2023 की सबसे बड़ी कार्तिक पूर्णिमा साल नवंबर में पड़ने वाली कार्तिक पूर्णिमा को सबसे बड़ी और सबसे खास पूर्णिमा समझा जा रहा है। इस दिन आप जिसे भी अपना गुरु मानते हैं उनकी सेवा पूजा या उनके दर्शन जरूर करें, क्योंकि गुरु ईश्वर से बड़ा होता है, माता पिता से भी बड़ा होता है। गुरु भगवान का साक्षात रूप होता है। गुरु नहीं तो संसार भी एक अपाहिज ही होगा। गुरु की आवश्यकता सोना चांदी हीरे मोती से भी अधिक है, इसीलिए गुरु को अपने जीवन में जरूर जोड़े। 27 नवंबर को पड़ने वाली कार्तिक पूर्णिमा पर कई दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। ऐसे में इन दो जगहों पर चुपचाप दो दीपक जलाकर छोड़ दें। इससे मृत्युदंड, पितृदोष, महाकाल सर्प दोष, नजर दोष, शनि दोष, राहु दोष सब कुछ होगा खत्म। किस्मत पर लग जाएंगे चार चांद, महालक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली जाएंगी, कंगाल भी होंगे धनी। तो आज हम आपको बताएंगे दीपक जलाने से इतने ज्यादा फायदे आपको अपने जीवन में मिलते हैं और किस तरह आपको दीपक जलाना चाहिए, कौन सी दिशा में, जिससे आप बहुत ज्यादा तरक्की हासिल कर सकें और अपने जीवन में सभी बाधाओं को खत्म कर सके। सबसे पहली बात तो आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि अपने घर के मंदिर में रोजाना ही दीपक जलाना चाहिए। कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने दीपक जलाया हो, क्योंकि घर के मंदिर में रोजाना दीपक जलाना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसी से आपके घर से सभी नेगेटिव एनर्जी बाहर निकलती है। यदि आप कोई भी दीपक नहीं जलाते हैं घर के मंदिर में या फिर अपने घर में शाम के समय, तो इससे आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा नेगेटिव तो होता ही है, आपके घर की परेशानी भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगती है। घर का मुख्य जो होता है उसे बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, इसकी वजह से परेशानी, डिप्रेशन और टेंशन में घर का मुखिया पहुंच जाता है। शाम का समय हिंदू धर्म में ज़्यादा महत्वपूर्ण समझा जाता है और जो लोग शाम के समय कभी भी घी का दीपक या फिर तेल का दीपक अपने घर में नहीं जलाते हैं तो उनके घर में हमेशा ही मुसीबत बनी रहती है। यानी कि एक मुसीबत से निकलते हैं तो दूसरी कीमत में उससे पहले ही फंस जाते हैं और हमेशा ही धन की समस्या, परेशानियां बढ़ती रहती है। उनके जो बच्चे होते हैं वह भी उनके खिलाफ होने लगते हैं, उनका कहना बिल्कुल भी नहीं मानते हैं। इसी तरह घर का पूरा माहौल ही दुखपूर्ण होने लगता है। काफ़ी लोग इन चीज़ों को डोट मानते भी हैं तो जानते हुए भी उपाय नहीं कर पाते हैं और भूल जाते हैं। उन्हें इन चीज़ों से होने वाले नुकसान के बारे में पता नहीं होता है। इसीलिए रोज़ाना को एक घी का दीपक या फिर तेल का दीपक जलाना बहुत ही ज़रूरी होता है। यदि आप नहीं जला सकते हैं तो कोई और मनुष्य भी आपके घर में दीपक जला सकता है, परंतु रोजाना दीपक जलाना बहुत ही होता है। इसी से आपकी सभी नेगेटिव एनर्जी आपके घर से हमेशा बाहर रहती है। दोस्त, और शाम का समय ऐसा होता है जिस समय नकारात्मक ऊर्जाएं बहुत ही ज्यादा प्रबल होती है और आपके घर में प्रवेश कर जाती है। ऐसे में यदि आप घर में या घर के मंदिर में दीपक नहीं जलाते हैं तो नेगेटिव एनर्जी बहुत ही ज्यादा परेशान करती है, आपके सभी काम बिगाड़ने लगती है। जिस समय सूरज डूब जाता है उसी समय यह नेगेटिव बहुत ही ज्यादा प्रबल हो जाती है। उसी समय आपको मुंह हाथ पैर धोकर दीपक जलाना चाहिए। यदि आप खुद नहीं कर सकते हैं तो कोई और मनुष्य भी आपके लिए ऐसा कर सकता है। दोस्त, अब जिस घर में बहुत सारे लोग बीमार रहते हैं या फिर बीमारी कभी भी ठीक नहीं होती है तो ये भी एक संकेत होता है आपके घर में बहुत ज़्यादा नकारात्मक ऊर्जाएं हैं जो परेशानियों को, बीमारियों को, मुसीबतों को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा रही है। सभी चीज़ों को खत्म करने के लिए आपको अपने घर में जब सूरज ढल जाता है तो उस समय घी का दीपक या फिर सरसों के तेल का या फिर तिल के तेल का दीपक भी पूर्व दिशा में आप चला सकते हैं, परंतु रोजाना इन चीज़ों को करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपको इसके लाभ मिल पाते हैं। यदि आपके घर में धन से जुड़ी समस्या, नौकरी, व्यवसाय से जुड़ी हुई कोई भी समस्याएं हैं, यदि ऐसी समस्याएं बहुत ही ज्यादा होती है तो अपने घर की दिशा में रोजाना ही घी का दीपक जलाना चाहिए। इसे एक भी देना आप मिस न करें। यदि आप रोजाना उत्तर दिशा में घी का दीपक जलाते हैं, हैं तो इससे आपकी धन से जुड़ी हुई समस्याएं खत्म हो जाती है। जिन लोगों को जॉब नहीं मिलती है तो उनको भी जॉब मिलने लग जाती है। और यदि वही मनुष्य जिसको परेशानी है और वही यदि रोज दीपक आता है तो इससे मिलने वाले फायदे और भी ज्यादा हो जाते हैं। शाम के घी का दीपक या फिर तेल का दीपक जलाना जरूरी होता है। आप कभी भी इन चीज़ों को नज़रअंदाज न किया करें, क्योंकि इन्हीं से आपके जीवन में परेशानियां बढ़ जाती है और आपको मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। आपको यह जानकार हैरानी होगी कि जो भी घी का दीपक जलाते हैं उससे जो निकलने वाली ऊर्जा होती है वो आपके घर में जब फैलती है तो घर का माहौल एकदम से सुखमय बनने लगता है, यानी कि पॉजिटिव होने लगता है। घर के सभी लोग शांति से रहने हैं। इसी तरह से जो तेल का दीपक हो आता है यह भी जब जलता तो इससे आपके आसपास जितनी भी नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वो खत्म हो जाती है, क्योंकि इन दीपकों से निकलने वाली जो ऊर्जाएं होती है, धुआं होता है, वह नेगेटिव एनर्जी को बाहर निकालता है और आपके आसपास की एनर्जी को पॉजिटिव बनाता है। तो यह ज़रूरी चीज़ें हैं। शाम के समय कभी भी आप इन चीज़ों को कभी मिस न किया करें, तभी आप अपने जीवन में सफलता पा सकते हैं और आपकी जितनी भी मनोकामनाएं हैं वह भी पूरी होती है। दोस्तों, हम अपने घर के पूजा घर पूजा पाठ करते हैं और मूर्ति आदि रखते हैं। दोस्त, मूर्ति का क्या महत्व होता है, आज हम आपको इस वीडियो के जरिए से बताने वाले हैं। जिस घर के पूजा घर में एक साथ ये दो मूर्तियां होती है वहां पर बनता है और दुनिया आपके कदमों में आ जाती है। कहने का तात्पर्य यह है कि आपको सब सुख हासिल हो जाता है जिसकी आपने कल्पना की है, जिसकी आपने मनोकामना मांगी है। दोस्त, घर के पूजा घर में हम पूजा करते हैं, पूजा पाठ करते हैं और पूजा पाठ के जरिए से कुछ चीज़ें देखने और आदि का प्रयत्न करते हैं ताकि हमें उस पूजा का फल हासिल हो जाए और हम उसी अनुरूप घर के अंदर मूर्ति आदि लगवाते हैं ताकि हम उन देवी का सुंदर मुख देख सके और उनका आशीर्वाद हासिल कर सकें। परंतु दोस्तों, यदि हम अपने घर के पूजा घर में इन मूर्तियों के साथ अन्य मूर्तियां भी रखते हैं तो तौर पर हमारी किस्मत बदल जाती है और देखते ही देखते हमारे जीवन के अंदर की सारी कंगाली खत्म होने लगती है। दोस्तों, बात करते उन मूर्तियों के बारे में कि आखिर कौन सी दो मूर्तियां एक साथ में आपको रखनी चाहिए ताकि उसका सच्चा सर्व सुख आपको हासिल हो सके। सबसे पहले यदि हम किसी मूर्ति की बात करें तो दोस्तों, यदि आप श्री कृष्ण के भक्त हैं और बाल गोपाल की मूर्ति रखते हैं तब आपको भगवान कृष्ण के साथ माता रानी राधा जी की मूर्ति भी आपको ज़रूर रखनी चाहिए। दोस्त, या भगवान कृष्णा की यदि आपके घर में तस्वीर है तो उसके साथ राधा जी की भी तस्वीर संयुक्त जोड़े के रूप में आ को लेकर आनी चाहिए। दोस्तों, यह प्रेम और एकता की एक ऐसी अनोखी मिसाल है कि जिस घर इन दोनों की तस्वीरें होती है तो समझ लीजिए उस घर के अंदर किसी भी तरह का गृहक्लेश नहीं होता है। दोस्त और पति पत्नी परिवार जनों के बीच परस्पर प्रेम रहता है और घर में धन धान्य में अपने आप ही वृद्धि होती है। इसीलिए यह जरूरी समझा गया है, यदि आप भी इन मूर्तियों को रखते हैं तो निश्चित तौर आपके जीवन में अपने आप ही फायदा हासिल हो जाएगा। दोस्तों, कई लोग अपने घर में माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो सोचा है कि भगवान विष्णु की भी पूजा करें या ना करें, या फिर उनकी मूर्ति साथ में रखें या ना रखें। दो हमेशा भगवान श्री विष्णु जी और माता लक्ष्मी की पूजा को एक साथ करनी चाहिए। दोस्त, देवाधिदेव महादेव भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा जी तीनों ही देवताओं को सर्वशक्तिमान देवता समझा गया है और त्रिदेवों में भगवान जी को पूजा जाता है। तो यदि आप अपने घर के पूजा घर में लक्ष्मी नारायण जी की संयुक्त रूप में पूजा करते तो निश्चित तौर पर आपके घर में दिन दुगनी रात चौगुनी वृद्धि देखने मिलती है। दोस्तों, तो इस इसीलिए आप भगवान विष्णु जी के साथ माता लक्ष्मी जी की पूजा करें। यदि माता लक्ष्मी की अकेली तस्वीर है तो आपको उनके बाएं तरफ भगवान श्री गणेश और भगवान श्री कुबेर जी की मूर्ति या तस्वीर अपने घर के मंदिर में जरूर लगानी ही चाहिए। यदि आप माता लक्ष्मी जी के बाएं तरफ भगवान श्री गणेश जी की मूर्ति लगाते हैं या तस्वीर लगाते हैं, आपको निश्चित तौर पर लाभ हासिल होता है और देखते ही देखते जीवन के अंदर की कंगाली खत्म होने लगती है और धन प्राप्ति के लिए आपको लक्ष्मी गणेश जी की संयुक्त रूप से पूजा करनी चाहिए। समझा जाता है माता लक्ष्मी धन दे दी है तो भगवान श्री गणेश रिद्धि सिद्धि का भंडार और वृद्ध का विकास करते हैं, इसी वजह से इनकी पूजा मानी गई है। दोस्त, तो कई लोग पूछते हैं कि अपने घर में हनुमान जी की यह मूर्ति रखें या ना रखें या उनकी पूजा करें या न करें। दोस्तों, आपको निश्चित तौर पर हनुमान जी की अन्य देवी देवताओं के साथ में भी आप मूर्तियां तस्वीर रख सकते हैं। किसी तरह की कोई दो राय नहीं है कि आपके ऊपर हनुमान जी क्रोधित होंगे या नहीं होंगे। दोस्तों, इसके अलावा आप प्रभु श्री रामा की तस्वीर भी अपने घर के पूजा घर में रखते हैं तो आप हनुमान जी की तस्वीर रखें या ना रखें, हनुमान जी के निमित्त किसी भी तरह की पूजा पाठ करना हो तो आप प्रभु श्री रमाकांत से कहे श्री रामा के प्रिय भक्त हनुमान जी हैं और निश्चित तौर पर आपको उतना ही आशीर्वाद हासिल होता है जितना कि आपको हनुमान जी की मूर्ति या तस्वीर का पूजन करने से होता है। या फिर आप क्या करें, श्री राम दरबार की तस्वीर अपने घर में लेकर आए और श्री राम दरबार की तस्वीर का पूजन करें या उनकी मूर्तियां उनके किसी तरह की कोई चीज़ आपके पास है तो आप उनका पूजन करें। इसमें सारे देवताओं को आपको हासिल हो जाता है। हनुमान जी से लेकर मां भगवान श्री राम और अन्य देवी देवताओं का भी आशीर्वाद आपको हासिल हो जाता है। तो निश्चित तौर पर अपने घर के पूजा घर में एक साथ आप यह तस्वीर रख सकते हैं, आपके जीवन में राजयोग की प्राप्ति हो जाती है। दोष इसी तरह यदि आप अपने घर के पूजा घर में या किसी अन्य स्थान पर यदि कोई तस्वीर रखना चाहते हैं और उसे लगाकर अपने घर में लाभ करना चाहते हैं तो अपने घर में या पूजा घर में आपको निश्चित तौर पर त्रिदेवों की तस्वीरें या मूर्ति ही स्थान पर लाकर जरूर रखें। ब्रह्मा, विष्णु और महेश इन तीनों की संयुक्त रूप से इनकी एक साथ तस्वीर अपने घर के मंदिर में या अपने घर में कहीं भी लाकर रख देनी चाहिए। समझा जाता है कि इन तीनों देवताओं के एक साथ दर्शन करने मात्र से हमारे बड़े से बड़े विघ्न और बड़े से बड़े कष्ट ऐसे ही खत्म हो जाते हैं। इसी इन तीनों के साथ में तस्वीर या मूर्ति लाकर आपको पूजा जरूर करनी चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि कुछ ऐसी तस्वीरें होती है या ऐसी मूर्तियां होती हैं जिनको आपको अपने घर के पूजा घर में स्थान ही नहीं देना चाहिए। यदि आपने तस्वीर या मूर्ति को अपने घर के पूजा घर में स्थान दिया है तो समझ लीजिए कि आपको कंगाली का सामना करना पड़ेगा या फिर देवी देवताओं के क्रोध का सामना करना पड़ेगा। दोस्त, और एक बता दें कि मंदिर में कभी भी विषम संख्या में गणेश जी की मूर्तियां ना रखें, जैसे कि एक, तीन या पांच ऐसे रखना अशुभ समझा जाता है। दो मूर्तियों को एक साथ रखना शुभ समझा गया है। यदि आप सिर्फ गणेश जी की मूर्ति रखते हैं तो इसके अलावा किसी भी तरह की मूर्ति आपको नहीं रखनी चाहिए। दोस्त, और इन्हें स्थापित करते वक्त ध्यान दें कि गणेश जी का चेहरा हमेशा घर के मुख्य दरवाजे की तरफ होना चाहिए ताकि आपको अच्छे और सच्चे लाभ की प्राप्ति हो। और इस बात का ध्यान कि घर में अंगूठे से बड़े आकार का शिवलिंग आपको भूल कर भी नहीं रखना चाहिए। हमेशा एक छोटा सा शिवलिंग रखें और इससे ज़्यादा शिवलिंग आपको नहीं रखना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो आपको अपने घर में शिवलिंग रखना ही नहीं चाहिए, उसके बाद भी यदि आप रखते हैं तो अंगूठे के आकार से बड़ा शिवलिंग आपको नहीं रखना चाहिए। आप छोटा शिवलिंग रख दें और ध्यान रखें कि एक से ज़्यादा शिवलिंग आपको भूल कर भी रखना है। घर में यदि आप रखते हैं तो शिवलिंग के ऊपर आपको तुलसी भूल कर भी अर्पित नहीं करना चाहिए। यदि आपने शिवलिंग रख लिया है और उस पर तुलसी और पढ़ कर दी है तो देवी देवताओं के क्रोध का आपको सामना करना पड़ेगा। दो मंदिर में हमेशा यदि आप हनुमान जी की तस्वीर रखना चाहते हैं, आप हनुमान जी के अनन्य भक्त हैं तो बैठे हुए हनुमान जी की मूर्ति ही रखें। बजरंग बली रुद्र भगवान शिव के अवतार हैं, इस उनकी शिवलिंग की तरह ही मूर्ति रखें। साथ जो पति पत्नी होते हैं, वैवाहिक जीवन आपने नया स्टार्ट किया है तो हनुमान जी की मूर्ति या तस्वीर अपने कमरे में, अपने बेडरूम में आपको भूल कर भी नहीं रखनी चाहिए, अन्यथा आपको आपके जीवन में कई तरह के दोषों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, हनुमान जी ब्रह्मचारी है तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए दोस्त। और राधा कृष्णा की मूर्तियां यदि आप जैसे अपने शयन कक्ष में सोते हैं, वह बेड के सामने की तरफ रखी है कि जैसे कि आप सुबह उठे और आपको उठते ही पहले उनके दर्शन हो जाएं, तो समझ लीजिए कि आपका जीवन मालामाल होने वाला है। किसी भी तरह का कोई दुख, धन की चिंता आपके जीवन में नहीं रहेगी। दोस्तों, इसी तरह यदि माता दुर्गा की तस्वीर आप अपने घर में लेकर आना चाहते हैं और चाहते हैं कि माता दुर्गा की तस्वीर के जरिए से आप अपने जीवन में समृद्ध देखें, तो दोस्तों भूलकर भी माता दुर्गा की क्रोधित की तस्वीर जैसे कि की तस्वीर या फिर महिषासुर का वध करते हुए या क्रोधित अवस्था में माता लक्ष्मी की, माता दुर्गा की तस्वीर लाकर आपको उनकी पूजा नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, हमेशा शांत और सुंदर मुख वाली तस्वीर ही अपने घर के अंदर लाकर पूजा करनी चाहिए, बहुत ही शुभ और मंगलकारी समझा जाता है। दोस्त, इस बात का ध्यान रखें कि यदि आप अपने घर में मूर्तियां रखते हैं तो आपको इनको भूलकर भी टूटे हुए चावल चढ़ाने चाहिए। बेहतर आप चावल को पीला करके ही वह चावल चढ़ाएं, परंतु टूटे हुए चावल आपको भूलकर भी माता लक्ष्मी को या अपने घर में देवी देवता को नहीं चढ़ाने चाहिए। दोस्त, इसी तरह इस बात का भी ध्यान रखें कि अपने घर के मृत परिजनों या पूर्वजों को मंदिर में स्थापित न करें, ऐसा करना अशुभ समझा जाता है। और यदि आप ऐसा लगातार कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर आपके परिवार के ऊपर दोष लग सकता है और पितरों का दोष लग सकता है कि पूजा एक अलग स्थान पर की जाती है, घर के अंदर में उनको स्थापित नहीं किया जाता है। दोस्त, तो इसी तरह भगवान भैरव की तस्वीर या भगवान शनि देव की राहु केतु के इस तरह की तस्वीरें अपने घर में ही नहीं लेनी चाहिए। प्रतीकात्मक रूप से आप घर के पानी रखने के स्थान पर उनकी पूजा कर सकते हैं, क्योंकि इनकी साधना तंत्र मंत्र और विशेष महत्व द्वारा की जाती है। घर के अंदर आप ऐसे ही इनकी पूजा पाठ आप नहीं कर, इनकी पूजा पाठ में यदि किसी तरह की कमी रह जाती है तो उनको बहुत ज़्यादा क्रोध आ जाता है, क्रोध का को सामना करना पड़ता है। इसी वजह से आपको इस तरह की तस्वीरें या मूर्तियां अपने घर के अंदर नहीं रखना चाहिए। और जो पहले हमने आपको बताया उस तरह की तस्वीरें तो निश्चित तौर पर आप रखकर अपनी ज़िंदगी में फ़ायदा हासिल कर सकते हैं।